Good afternoon friends, welcome to physical shine pefi classes. Friends, जैसा कि नवोदय विद्यालय समिति द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है फर्स्ट फरवरी को, तो इसमें जो है टीजीटी थर्ड लैंग्वेज जो था, tgt URDU के पेपर्स जो थे, इंटरव्यू जो था, इनफैक्ट उसको रिशेड्यूल कर दिया गया है। जो पहले था, प्रीवियस जो शेड्यूल था इंटरव्यू का, वह था एट्थ मार्च से लेके एलेवेंथ मार्च तक। अभी क्या है, जो रिशेड्यूल्ड जो न्यू शेड्यूल जो आया हुआ है इसका इंटरव्यू का, वह है दस मार्च से लेकर चौदह मार्च के बीच में, एक्सेप्ट ट्वेल्व मार्च को। तो आप देख सकते हो किसके किस लोगों को बुलाया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो, आ, जो फर्स्ट है आप लोगों का पहली बात वेन्यू कहाँ पर आप देख सकते हो, शहीद पथ लखनऊ में है। आप लोगों का इंटरव्यू जो है शेड्यूल्ड है और दस मार्च को देख सकते हो आप लोग किसका किसका है, अब्दुल रकीब का, मोहम्मद अशफाकुल्ला आलम का, जुल्फ़िकार का, शहाबुद्दीन का, इस इन लोगों का है। और नाइन ओ क्लॉक रिपोर्टिंग टाइमिंग है। आप लोग देख सकते हो किसका किसका कब कब है। वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए ग्यारह मार्च से जो है शेड्यूल जो है इनका है, अहमद शकील राजा का है, फर्स्ट है, नाइन ओ क्लॉक ही रिपोर्टिंग इनका भी है, देख सकते हो मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक ही है। और इस तरीके से आप देख सकते हो, यानी फोर्टी फाइव लोगों को बुलाया गया है टेंथ मार्च को। और एलेवेंथ मार्च को जो बुलाया गया है वो टोटल जो बुलाया गया एलेवेंथ मार्च को एटी एटी यानी कि लगभग फोर्टी फाइव फोर्टी फोर लोगों को जो बुलाया गया है एलेवेंथ मार्च को। नेक्स्ट जो है ट्वेल्थ को अवकाश है और थर्टीन्थ को फिर से रीशेड्यूल किया गया है। आप देख सकते हो शाइस्ता को, देन चार ताराचंद मीना, देन मोहम्मद आशिम, अजहर जमाल, इन लोगों को जो है बुलाया गया है थर्टीन्थ मार्च को। इंटरव्यू शहीद पथ में होगा, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पर। फिर उसके बाद जो है one thirty three number roll number serial number से आप देख सकते हो कि इनको जो बुलाया गया है वह फोर्टीन्थ मार्च को बुलाया गया है, ठीक है। ताहिरा खातून को, सिद्दीका नाज को, इन लोगों को फोर्टीन्थ मार्च से बुलाया गया है। देख सकते हो आप लोग वीडियो को पॉज करके। टोटल जो कैंडिडेट्स हैं फ्रेंड्स वन एटी कैंडिडेट्स जो टोटल कैंडिडेट्स हैं उन लोगों को बुलाया गया है। अगर अब बात कर लूँ एग्ज़ाम का, के वी एस एग्ज़ाम का, देखिए के वी एस का एग्ज़ाम जो है फ्रेंड्स आप लोगों का जो स्टार्ट होगा वो ट्वेल्थ फेब से स्टार्ट होने वाला है। और आप लोग प्रैक्टिस तो हालांकि कर रहे होंगे। आप लोगों को बस इतना कहूँगा कि जो के वी एस का एग्ज़ाम है टी जी टी का स्पेशली मैं बताऊँ, यदि आपने डीप स्टडी कर रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं भी किए हैं तो अब से जो है दस दिन जो बचा है केवल टेस्ट सीरीज़ जो है फॉलो कीजिए, कम से कम दस टेस्ट तो लगा ही लीजिए। और उसके जो भी ऑप्शन है, ऑप्शन से भी कुछ क्वेश्चन जो है बनते हैं और पी वाई क्यू साथ साथ देखते रहिए। इनसे क्या होगा कि आप लोगों को एक तरीके से आइडिया लग जाएगा और पैटर्न का भी पता चल जाएगा और जो गलतियाँ होंगी और जो प्रैक्टिस सेट आप लगाएंगे जिससे आपको पता चल जाएगा कि कितने टाइम में आप कितना क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं। इसमें नेगेटिव मार्किंग है नहीं तो टेंशन लेने की चीज़ नहीं है। और बाकी जो है all the best for your examination. Thanks for watching, have a nice day.